गाइस इस वीडियो में मैं आप लोगों को Indian bike driving 3D का एक ऐसा अननोन हाउस दिखाने वाला हूँ जो आप लोगों ने अभी तक देखा ही नहीं है। जैसा कि आप लोगों को पता होगा कि हमारे गेम के अंदर अभी सिर्फ दो ही हाउस है, उसमें से एक हमारा ओल्ड वाला हाउस और दूसरा हमारा न्यू हाउस।
उसे
और इन दो हाउस के अलावा हमारा एक और हाउस भी है जो इनसे काफी ज्यादा बड़ा है।
हाउस
और ये मैं गारंटी के साथ बोल सकता हूँ कि आप में से नाइन्टी लोगों को इस हाउस के बारे में पता ही नहीं है।
और
तो गाइस ये हाउस में आप लोगों को ऊपर से लेकर नीचे तक पूरा एक्सप्लोर करके दिखाने वाला हूँ।
तो
इसी बात पर सब्सक्राइब भी कर लो गाइस, क्योंकि हम टू के सब्सक्राइबर्स के बहुत ज्यादा करीब है और हमें टेन के की फैमिली भी जल्द से जल्द कंप्लीट करनी है, तो सब्सक्राइब जरूर से कर लेना।
और
तो let's go, मैं आप लोगों को वो Secret House दिखा देता हूँ। ओके, तो सबसे पहले आप लोगों को आ जाना है हमारे न्यू हाउस के बाहर और आपको फोन में आरजीएस टूल ओपन करके यहाँ पर एक्टिवेट Secret House टाइप कर देना है। और ये डन करने के बाद आपको सीधा भागते हुए चले जाना है हमारे हाउस के अंदर। तो चलो चलते हैं फटाफट से अपने हाउस के अंदर। और अंदर जाने के बाद आपको सीधे चले जाना है इस टीवी के पास वाले कोने में। और यहाँ पर आने के बाद आपको सिर्फ भागते रहना है और आप ऑटोमेटिकली Secret House के अंदर टेलीपोर्ट हो जाओगे। तो गाइस देखो भाई, मैं आ चुका हूँ सीधा अपने Secret House के अंदर और आप लोग देख सकते हो कि ये हाउस अंदर से कितना ज्यादा बड़ा है यार। अभी तो ये सिर्फ इसका ग्राउंड फ्लोर है, अभी आप ऊपर जाने के बाद देखोगे तो बहुत ज्यादा बड़ा हाउस है। हमारे वो दो हाउस इस हाउस के सामने कुछ भी नहीं है भाई। अब आप लोग सिर्फ देखो कि ये हाउस कितना ज्यादा बड़ा है। तो चलो चलते हैं पहले इस रूम में। यहाँ पर आप लोग देख सकते हो कि ये अच्छा सा यहाँ पर एक किचन है और उधर की साइड पे है एक बहुत ही ज्यादा बड़ा बाथरूम। ये आप लोग देख सकते हो भाई, यहाँ पर कितना बड़ा बाथरूम है। हमारे उस ओल्ड हाउस के अंदर कोई भी बाथरूम या फिर किचन नहीं है भाई, सिर्फ इस हाउस के अंदर बहुत ज्यादा बड़े बाथरूम और किचन है। और यहाँ पर आप लोग देख सकते हो यहाँ पर बहुत बड़ा बेडरूम भी है और इसके आगे भी एक और बेडरूम है। तो चलो मैं आपको उसके अंदर लेके चलता हूँ। और इस बेडरूम के अंदर भी एक और बहुत बड़ा बाथरूम है भाई। देखो यहाँ पर आप लोग देख सकते हो पीछे की साइड पे इसके अंदर बहुत बड़ा बाथरूम है। ये देखो भाई साहब, मतलब देख सकते हो आप लोग ये कितना ज्यादा बड़ा घर है। और यहाँ पर तो कुछ भी नहीं भाई, ऊपर की साइड पे भी बहुत सारे रूम है। और ये आप लोग देख सकते हो ये बहुत ज्यादा बड़ा हमारा ड्राइंग रूम है। तो चलो अभी ग्राउंड फ्लोर तो देख लिया, अभी चलते हैं सीधा हमारे ऊपर वाले फ्लोर पर। ऊपर वाले फ्लोर पर भी आप लोगों को बेडरूम देखने को मिल जाएंगे। तो ये देखो ये ऊपर वाला फ्लोर ये भी बहुत ज्यादा बड़ा है। और यहाँ पर एक और रूम, इसके अंदर कंप्यूटर रखा हुआ है और बैठने के लिए भी बहुत अच्छी खासी जगह है। यहाँ पर हम बैठ के अच्छे से आराम भी कर सकते हैं। और इसके बगल में ही एक और बेडरूम है भाई, और ये बहुत ज्यादा बड़ा बेडरूम है। देखो नीचे वाले बेडरूम से ये बहुत ही ज्यादा बड़ा है और देखने में भी कितना ज्यादा सुंदर लग रहा है भाई। और इसी के अंदर एक और डोर है और यहाँ पर ये बहुत बड़ा बाथरूम। भाई यहाँ पर बाथरूम की कमी नहीं है भाई बिल्कुल भी, आप कहीं भी और कभी भी नहा सकते हो। बाय the way चलो चलते हैं हमारे सेकंड फ्लोर के ऊपर।
और ये फ्लोर इस हाउस का सबसे लास्ट फ्लोर है। और इस फ्लोर पर आपको एक भी रूम देखने को नहीं मिलेगी, ये फ्लोर पूरा का पूरा बंद है।
और
तो इस फ्लोर पर हमारा हाउस एंड हो जाता है। बाकी यहाँ पर देखने के लिए ज्यादा कुछ तो है नहीं। तो गाइज ये Secret House तो मैंने आप लोगों को दिखा दिया, बट अब मुझे जल्दी से जाना पड़ेगा यार हमारे ओल्ड हाउस के अंदर, क्योंकि इस हाउस के अंदर हम थोड़ी देर ही रह सकते हैं।
क्योंकि
अगर ज्यादा देर में यहाँ पर रहूंगा तो मैं यहीं पर फंस जाऊंगा और मैं वापस ओल्ड हाउस में जा नहीं पाऊंगा। तो गाइज चलो मैं पहले फटाफट से ओल्ड हाउस के अंदर चला जाता हूँ।
तो
अबे यार ये किधर गिर गया भाई। तो चलो फटाफट से चलते हैं ओल्ड हाउस के अंदर। ओके गाइज मैं फाइनली फिर से आ चुका हूँ अपने ओल्ड हाउस के अंदर। और अब आप लोग सोच रहे होंगे कि मैं इतना बड़ा हाउस छोड़कर इस ओल्ड हाउस में वापस क्यों आया।
और
तो गाइज मैं आप लोगों को बता दूं कि जैसा कि आप लोगों ने देखा कि हम उस हाउस के अंदर ज्यादा देर तक नहीं रह सकते, और अगर हम वहां पर ज्यादा देर तक रहते हैं तो वहीं पे मैं फंस जाऊंगा और वापस इस ओल्ड हाउस में नहीं आ पाऊंगा।
तो इस
इसलिए मैं वापस इस ओल्ड हाउस में आ गया। और इतने बड़े हाउस में मैं अकेला रहकर क्या ही करूंगा भाई, और उस हाउस से तो ज्यादा मजा मुझे यहाँ पर आता है।
और
बस इसीलिए ही मुझे अपने ओल्ड हाउस में रहना ही पसंद है। सो गाइज ये था हमारा बहुत ही बड़ा Secret House. और आप लोग मुझे सच सच बताना कि क्या आप लोगों ने इससे पहले इस अननोन हाउस को देखा था या फिर नहीं, और आप इस हाउस को टेन में से कितने स्टार देना चाहोगे मुझे कमेंट करके जरूर बताना।
और बाकी
कि वीडियो पसंद आए तो वीडियो को एक लाइक कर देना।
और।
और आप में से अट्ठानवे परसेंट लोगों ने चैनल को सब्सक्राइब करके नहीं रखा है तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर से कर लेना गाइज। और अगर आप लोगों ने ये सीक्रेट डोर वाली वीडियो नहीं देखी है तो देख लेना, लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे रखा है। तो मिलता हूँ आपसे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए टाटा बाय बाय।